Hello everyone, good morning, welcome back to Parcham आज हम discuss करने वाले हैं 1st and 2nd of May के Current Affairs तो पहले हम news देख लेते हैं, news के बाद हम revision question देखेंगे और फिर computer के questions भी देखेंगे अंत में होगा question of the day, जिसका answer आप हमें comment section में देंगे तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का session हाँ, अगर आज की class की PDF आपको लेनी है तो पच्चम का telegram है तेलिग्राम से आप Current Affairs की PDF ले सकते हैं सबसे पहले बात करेंगे 1st and 2nd of May के important days के बारे में स्टार्ट करेंगे 1st May, 1st May एक माई का जो दिन होता है इसको हम मजदूर दिवस भी कहते हैं इसे हम कामगार दिवस के रूप में भी जानते हैं इसे हम International Labor Day भी कहते हैं और May Day के रूप में भी इसे जाना जाता है ठीक है तो कई सारे नाम आपको 1st May के देखने को मिलेंगे International Labor Day मनाया जाता है अब एक माई को ही क्यों मनाया जाता है दो माई को मना लेते हैं या किसी और दिन मना लेते हैं तो 1st May को 1886 में United State of America में जो भी आपके लिवर्स थे उनकी यूनियन ने सबसे बड़ी यहाँ पे स्ट्राइक की थी और इन्होंने डिमांड की थी कि जो वर्कर से वो आठ घंटे से जादा काम नहीं करेंगे तो 1st May 1886 लेबर यूनियन बेंट अन इस्ट्राइक इन युनाइट इस्टे आपके लेड़ी बार इंटरनेशनल लेबर दे मदरास में मनाया गया और जो लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान थी उसके द्वारा इस दिन को मनाया गया था नेक्स्ट बात करेंगे आज ही के दिन मतलब 1st May को हमारे दो राज्य भी बने थे गुजरात और महराष्ट आप लोगने बॉंबे प्रेसिजेंसी का नाम तो सुना ही होगा है न तो यहां पर देखें बॉंबे री ओर्गनाइजेशन एक नाइटीन सिस्टी में फास हुआ कोंकनी यहां पर महराष्ट बना दिया और कच्छ गुजराती बोला जाता था उसे गुजरात्र बना दिया तो इस तरीके से 1st May को गुजरात और महराष्ट कांडेशन दे मनाया जाता है ओके नेक्स्ट बात करेंगे 2nd में तो 2 माई को United Nation के द्वारा एक दिन के शुरुआत की गई थे जिसको हम World Tuna Day कहते हैं Tuna क्या होती है एक फिश होती है जो कि Salt Water Fish है और इसको बचाने के लिए basically United Nation के द्वारा World Tuna Day के शुरुआत की गई 2017 में पहली बार इस दिन को मनाया गया था तो 2nd में को हम World Tuna Day मनाते हैं World Asthma Day तो World Asthma Day जो है वो जो 1st आपका टुइस जे आता है में में न जो पहला आपका मंगलवार आता है मई के महीने में उस दिन World Asthma Day मनाते हैं आज देखिए पहला मंगलवार है मई का इसलिए 2nd में को हम World Asthma Day मना रहे हैं World Asthma Day इसलिए मनाया जाता है लोगों को अस्तमा के बारे में educate किया जाए उनको सिक्षा दी जाए ठीक है इस दिन की शुरुआत अगर हम देखेंगे तो Global Initiative for Asthma के द्वारा की गई थी 1993 में अस्तमा Care for All यहां पर थीम है तो यह तो हो गए हमारे important days अब हम बात करते हैं कुछ important person अब यह जो important person वह वह वाकई में important है तो पहले जो person है वह आपको किसी site में किसी paper में किसी one day exam में छपे हैं और छप चुके हैं आप इमान के चलिए क्योंकि हम बात करने वाले हैं यहां बार्क के डारेक्टर एके मोहंती के बारे में इन्हें new atomic energy commission का chairman and secretary of department of atomic energy बना दिया गया है तो government of India के द्वारा बार्क डारेक्टर एके मोहंती को atomic energy commission का chairman और department of atomic energy का secretary मतलब सचिव बना दिया है तो caution कैसे बनेगा कि पर्माडो उर्जा आयोक का नाया अध्यक्च कौन है तो एके मोहंती है या पर्माडो उर्जा बिभाग के नाय सचिव कौन है तो वो भी एके मोहंती है तो आंसर हो जाएगा बार्ग, बार्ग के डारिक्टर है, तो कैसा भी कॉश्चन यहां से बन सकता है, इन्होंने के अन्वियास को रिप्लेस किया है, तो अजीत कुमार मोहंती इनका पूरा नाम है, इन्हें चेर्मेन ओफ एटोमिक एनरजी कमिशन और सेकेटरी अफ डिपा जब हो जाएगे तब तक, गवर्मेंट के ओडर तक, ठीके, सो भाबा एटोमिक रिसर्च सेंटर के यह डारिक्टर कब से थे, सिंस 2019, 2019 से थे, अगर मैं भाबा इंस्टिूट, भाबा एटोमिक रिसर्च सेंटर के बारे मैं बात करूं, तो इसका फॉर्मेशन स्टोन किस ने रखा था, या फाउंडर कौन है, तो होमी जहांगिर भाबा है, और ट्रॉम्बे में इसकी स्थापना की गई थी, 1954 में, 1954 में, तो एक है मोहंती का नाम बड़ा इंपोर्टेंट है, चली, अगले परसन है देवदत चंद, यह है देवदत चंद और इन्हें B.O.B. Bank of Baroda के चीफ के रूप में अपोइंट किया है, तो देवदत चंद अपोइंट अपोइंट इस अन्यू चीफ और इन्हें B.O.B. Bank of Baroda के नए चीफ, मतलब MD and CEO कौन बन गए है, और इनका 10 जून को रचाएगा, कितने साल के लिए, for the period of 3 years, 3 सालों के लिए है, क्यों? क्योंकि ज संजीफ चडड़, जो के MDNCO है, B.O.B. के, ये 30 जून को रिटायर हो जाएंगे, और जब इनका 30 जून को रिटायर्मेंट हो जाएगा, तब देवदत चंद जो है, वो नए MDNCO बन जाएंगे, B.O.B. के, इसके अलावा, यहाँ पे देखिए, एक और अपोइंट की गई ह कैबिनेट कमीटी के दौरा, वो है रजनीश करनाटक, रजनीश करनाटक, इन्हें MDNCO बनाया गया है, बैंक ओफ इंडिया का, बैंक ओफ इंडिया के, यह तीन साल के लिए, रजनीश जी जो है, वो MDNCO बन गए, अगर हम B.O.B. के बारे में बात करने, तो 1908 में इसका रेडियो वगरा पर, तो यहाँ पर जो मन की बात है न, उसके 100 एपिसोड कम्पलीट हो गए, कितने एपिसोड, 100 एपिसोड कम्पलीट हो गए है, तो यहाँ पर एक बुक लाँच की गई है, 100 एपिसोड जो है, वो मन की बात के कम्पलीट हो गए है, तो यहाँ पर एक कौन है सशी सेखर वियमपती और इस सशी सेखर कौन है तो शशी शेकर जो है वो फॉर्मर सी ओ और प्रचार भारती रहें 2017 से 2022 तक यह जो है वियमपती जी सी ओ रहें प्रचार भारती के और उन्होंने इस बुक को लिखा है क्योंकि अभी रिसेंटली मन की बात के 100 एपिसोट कमप्लीट हो गए है आएब मन की बात की ओपर थोड़ी से चर्चा कर ले तो कॉश्चन कैसे बनेगा पहला कॉश्चन तो सिर्फेंगा किमन मन की बाद रेडियो ब्राडकास तो प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा एड्रेस किया गया 100th episode मन की बाद का 30 अपरेल को कब किया गया? 30 अपरेल को किया गया मन की बाद की शुरुआत 3rd October को हुई थी 3 October को हुई थी 2014 में 2014 में इसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी जी मन की बात कहते हैं और पुरे देश को सारी कम्मुनिटीज को एडरेस करना करते हैं अलग-अलग topics पे इन्होंने weather पे, environment पे, social issue पे, कई सारे चीजों पे discussion किया है यह जो पूरा broadcasting होती है, यह 23 Indian language में होती है और 29 dialect में यह पूरा मन की बात को broadcast किया जाता है To celebrate this landmark achievement, the 100th episode of the show was broadcast live from the United Nation Headquarter in the New York as well तो इसको New York Headquarter से भी, यहां पे United Nation के Headquarter से भी broadcast किया गया तो आपको survey number के जो मन की बात का radio broadcasting हुआ, इसका date आपको ज़रा याद रखना है चलिए, अगले person के बारे में चर्चा करते हैं, हम बात करेंगे हाँ पे, रंजीत गुहा के बारे में वेरी important person, रंजीत गुहा आस्ट्रिया में रह रहे थे basically और बांगलादेश मिन का जन्म हुआ था और फिर कोलकाता इनकी फैमिली जो है वो शिफ्ट हो गई थे, ठीक है oldest living historian थे हमारी country के, जिनका निधन हो गया है रंजीत गुहा, रंजीत गुहा, साथे साथ इनोंने कैलगटा हाई कोट में जो है वो advocate की practice भी की है, इनका एक बहुत famous बुक है वो हम देखते हैं, elementary aspects of peasants, insurgency in the colonial India, ये इनकी एक famous बुक है जो आपको याद रखनी है, चली अगल ये person है Dr. N. Gopal Krishna, ये है Dr. N. Gopal Krishna, इनका भी निधन हो गया है, और ही scientist थे, कौन थे ही scientist थे, so notice scientist and orator, Dr. N. Gopal Krishna passed away at the age of 68, और he was the founder of Indian Institute of Scientific Heritage, तो अगर पूछा जाए कि Dr. N. Gopal Krishna, जिनका निधन हो गया है, वो कौन थे, तो scientist थे, इन्होंने कौन से institute का foundation stone रखा या किस institute के founder थे, तो answer हो जाएगा, Indian Institute of Scientific Heritage, इसके अलावा scientist भी के रूप में काम कर रहे थे, कहाँ पर CSIR, Council of Scientific and Industrial Research, ठीक है, तो ये कुछ persons थे, जो हमने देखे, ठीक है, एक question हम या पर discuss कर रहा है, जिसको आप current की तरह नहीं देखना है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप static की तरह इस question क को देखो कि कालेशियर नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो कालेशियर नेशनल पार्क आपको हर्याना में मिलेगा, हर्याना में जो शिवालिक की फुटिल्स है, वहाँ पर आपको ये नेशनल पार्क मिलेगा, यमना नगर डिस्टे को फर्याना में ये नेशनल पार्क मिलेग क्यों हम चर्चा कर रहा है ऐसा क्या हो गया तो यहां पर tiger spot किया है 110 साल बाद 110 years के बाद यहां पर tiger को देखा गया है camera में capture किया गया है ठीक है इसलिए यह national park ज़रा news में आ गया है ठीक है तो tiger spotted at Kalisha national park in Haryana after 110 years ठीक है last tiger 1913 में यहां पर देखा गया था और 110 साल के बाद यहां पर tiger को देखा गया है यह tiger जो आपका national park है basically यम्ना नगर डिस्टिक हर्याना में मिलता है और इसको national park कब डिकलियर किया गया 2003 में से national park डिकलियर किया गया यह जो Kalisha national park है यह हिमाचल प्रेश उत्राखंट और उत्तर प्रदेश के साथ boundary भी शेयर करता है यहां पर Kalisha महादेव temple है इसलिए इस प्रमाइसेस का नाम जो है वो Kalisha national park है और यह बहुत famous है कि इसके लिए dark bungalow के लिए यहां पर एक dark bungalow है जो कि जब बिटिश एरा था उससमें एक administration architect रहा है यह तो इसलिए आपको इस national park का नाम याद रखना है अगर मैं थोड़ा सा और जानकार यह आपको दे दू टाइगर्स के बारे में तो recently Prime Minister Modi ji के दौरा 5th cycle of Indian tiger census को release किया गया है अन्वील किया है जो tiger की census होती है tiger की गढ़ना वो हर 4 साल में होती मतलब 2018 में हुई थी फिर 2022 में हुई है पांच में नंबर की cycle है यह और इस data में हमें बताया गा कि भारत में जो tiger की population ने वो 6.7% increase हुई है तो अगर हम देखें तो भारत में कितने tigers increase हुए है तो 200 tiger भारत में बढ़े हैं और total number of tiger भारत में कितने हो गए है 3167 total number of tiger भारत में हो चुके हैं अगर हम थोड़ा सा tigers के बारे में बात करें तो हमारा जो wildlife protection act है उसके schedule 1 में और IUCN red list के in danger category में आपको tiger देखने को मिलते हैं ओके चलो अगली बात करते हैं राजस्तान forest department के बारे में तो recently राजस्तान के forest department ने तीन नई wildlife conservation reserve create किये हैं जिससे राजस्तान में total wildlife conservation की संक्या कितनी हो गई है 26 हो गई है तो कॉश्चन कैसे बनेगा कि recently कौन सा ऐसा राज है जिसमें तीन नई wildlife conservation center या reserve बनाएगा आंसर हुजाएगा राजस्तान या question ऐसा भी बन सकता है कि राजस्तान में total number of wildlife conservation reserve कितने है तो 26 है या पूछा जा सकता है for example पूछ लिए आप से कि हमीरगर, हमीरगर wildlife conservation कहां पर है, तो हमीरगर wildlife conservation जो है वो राजस्तान में है यह question पूछा जाता है कि जो सौरसन wildlife conservation है राजस्तान का, वो किसलिए famous है किसके conservation का काम करता है तो आंसर हुजाएगा great Indian bastard की ठीक है, तो question किसी भी वो गुमा फिर आके आपको create करके देगा, तो राजस्तान के forest department ने तीन नए wildlife conservation reserve बनाया है, जिससे राजस्तान में conservation की संख्या कितनी हो गई है 26 हो गई है, 26 हो गई है basically कई सारे migrated world, winter के season में यहां पर आते है, इसलिए उनके protection के लिए basically इनने wildlife conservation reserve बनाया गया है उन protected या फिर endangered wildlife को protect करने के लिए अब वो तीन नए wildlife conservation reserve कौन से है, तो एक है सौर्सन सौर्सन, ठीक है ना, जिसको great Indian busterd और black bug के conservation के काम करेगा फिर है आपका किचान, जोधपुर में और हमीर गर जो है, वो भीलबारा में है ठीक है, तो यह आप तीन नाम याद रख सकते हैं, अगली बात करते देखे, जनवरी में एक announcement की गई थी chief of army staff, मनुच पांडे जी के दौरा, और उन्होंने कहा था कि हम बहुत जल्री, जल्री जो हमारी artillery unit है, जो हमारी artillery regiment है, तोप खाने अप्रूफ कर दिया था, तो यहाँ पर finally, जब हम gender equality की बात करते हैं, तो हम army में भी gender equality को देखेंगे कि females भी हो वहाँ पर males भी हो, इसलिए फाइनली पांच women officer को artillery regiment में appoint कर दिया है induct कर दिया है, तो भारती सेना ने अपनी artillery regiment पर पांच महिला अधिकारियों को शामिल किया है चेक है ना, और इनकी training भी जो है, वो चेननाई में conduct हो गई है, अब यहाँ पर वो पांच महिला officer कौन है, तो लेफटिनेंट महक सैनी, लेफटिनेंट साक्षी दोबे, अधिति यादव पवित्रा, मुदगर एंड लेफटिनेंट अकांचा, joint major artillery unit of the army after completing their training at the officer training academy in Chennai Chennai में training complete होने के बाद यह join कर लेंगी, चीक है चलो, next बात करते हैं हम यहाँ पर India to join international climate action in civil aviation from 2027, अब समझो, मामला ऐसा हुआ कि हमारी parliament में एक meeting चल रही थी, committee की meeting चल रही थी, और minister of civil aviation के under, ठीक है तो यहाँ पर एक meeting चल रही थी committee of the parliament of the ministry of civil aviation under the chairmanship of minister Jyoti आदित सिंधिया, तो Jyoti आदित सिंधिया जी, जो कि हमारे civil aviation को समालते हैं, उन्होंने हमें कहा कि हम 2027 तक, कब तक 2027 तक जो है, वो international civil aviation organization को join कर लेंगे, ठीक है India will join the international civil aviation organization carbon offsetting and reduce scheme for international aviation, ठीक है, कोडशिया कह सकते हैं, carbon offsetting and reduction scheme for international aviation and long term aspirational goal, इनको हम join करनेंगे, 2027 तक ऐसा जोती आदित सिंधिया का कहना है, इसके अलावा, जो ICO है, international civil aviation organization इसके कई सारे goals है, कई सारे target है, यह लोग जो है, वो aviation sector में carbon neutral करना चाहते हैं, net zero carbon emission 2050 तक करना चाहते हैं, तो इन target को भी India join करेगा, ओव्यसी बात है, international civil aviation organization क्या करता है, हमारा जो navigation industry है, उसमें planning, development का काम करने का काम करता है, एक specialized agency, United Nation की, और उसका primary function क्या होता है coordinate, principle and technique of international air aviation Montreal, Canada में इसका head office और 1944 में इसका formation हुआ था last news है, बिहान मेला, caution मिलेगा कि बिहान मेला कहां पर आयोजित किया जाता, तो बिहान मेला, ODISA में होता है को कौनद tribe कोझद tribe कहां पर पाए जाती है तो यह tribe भी आपको, ODISA में देखने को मिलेगी या फिर कौनद tribe के दवारा ODISA में किस मेले का अयोजित होता है तो, बिहान मेला कैसा भी कोशन घुमा फिरा के वो पूछेगा, तो मैंबर जो होते है कौन ट्राइब के ओड़ी सामें, निजे जिक नाइगर डिस्टिक के, उनके द्वारा बिहान मेला लगाया जाता है, चीके? बिहान मेला जो है, उस पे पार्टिसिपेट कौन करते हैं, फार् हो जाती है उसके बाद यहां पर प्रिप्रेशन बीगें एस सूने सफार मर्ह फार्माइब हर्वेस्ट खरीफ क्रॉप करीफ खरीफ क्रव के हार्वेस्ट होने के बाद यहां पर प्रपरेशन शुरू होते है बिहान मेले का इया जिया डाता है और यह कौन ट्राइब जो हे राज कोड़ा, यह सभी जो है, वो सब ट्राइब है, कोन ट्राइब की, अब जो कोन ट्राइबल ग्रुप है, यह कौन सी भाषा बोलते हैं, तो इनकी अगर लेंग्वेज देखेंगे, तो कुई और कुभी, कुई और कुभी यह लेंग्वेज बोलते हैं, और यह जो लेंग तो रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हमारी जो यूटी है ना दादा नगर हवेली अंदमनेंदीव वहाँ पे विजिट पे गए हुए थे और वहाँ पर जाने के बाद उन्होंने नमो मेडिकल एडिकेशन रिसेर्च इंसिटूट का इनौगरेशन किया सिलवासा, दादा नगर हवेली अंदमनेंदीव में और इसका फाउंडेशन स्टोन भी 2019 में प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा ही रखा गया था नेक्स्ट बात करते हैं, एस्सियो के बारे में, एस्सियो के प्रेसिडेंसी भारत के पास है और इसका 23rd एडिशन भारत होस्ट करने जा रहा है जुलाई में नई दिल्ली में कौनसा एडिशन है? 23rd एडिशन है, एडिशन याद रखना इंपॉर्टेंट है फर्स्ट एडिशन और फूड कॉनक्लेफ 2023 जो है, वो है वो हैदराबाद में हुआ 28 और 29 अपरेल को नेक्स्ट बात करेंगे सात्विक साहिराज एंदस चिराक शेथी, इन्होंने मेंस डवल बैडमिंटन एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासल किया है ठीके तो सात्विक साहिराज चिराक शेथी क्या खेलते हैं तो यह लोग बैडमिंटन प्लियर है और इन्होंने एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासल किया है नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर रियल इस्टेट अवर्ड नेशनल रियल इस्टेट अवर्ड जो है वो राजस्तान को मिला है National Real Estate Award was presented to the Rajasthan Housing Board Rajasthan Housing Board को यह Award दिया गया है बाइदा किसके द्वारा दिया गया है बाइदा Central Government Agency National Real Estate Development Council तो National Real Estate Development Council के द्वारा Rajasthan Housing Board को National Real Estate Award दिया गया है अगली बात करते हैं Azarbezaan Grand Prix 2023 के बारे में तो Azarbezaan Grand Prix जो है वो Sergio Parish ने जीती है और Sergio Parish जो है वो Mexican Driver है चेक है अगली बात करते हैं 17th Anniversary Celebrate की गई Washington Declaration की तो पहला कोशन तो दिमाग में आना चाहिए कि Washington Declaration है क्या जिसकी 70 वी सालगरा को मना लिया तो basically Washington Declaration USA और Republic of Korea के बीच में है जो की एक Security Alliance बनाते हैं अगली बात करते हैं Capital Data इन्होंने रिसेंटली अपनी रिपोर्ट पब्लिश किया और रिपोर्ट में बताया है कि India has become the largest supplier of refined fuel to Europe तो यूरोप में सबसे बड़ा supplier इंडिया है किसके लिए refined fuel के लिए पहले इनकी dependency जो थी वो रशिया पे थी और रशिया और यूक्रीन के जब से war चल रहा है तो कई सारे sanctions लगाएगा और उसके बाद India become the largest supplier of refined fuel to Europe अंत में ये headline से आप देख सकते हैं तो आप इनका screenshot भी ले सकते हैं PDF से भी पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक के भी notes बना सकते हैं आप करना चाहें आप कर सकते हैं हमको बात करनी है अब revision questions पे पहला question है Who has been appointed as a chairman of LIC LIC के chairman किसे बनाया गया है तो Deepak Mohanty है Siddharth Mohanty यहाँ पे आप confused होंगे और एक ही Mohanty आज हमने पड़े हैं बार्क वाले ठीक है? एक ही Mohanty बार्क वाले है और Siddharth Mohanty यहाँ पे LIC वाले है Who was represented with the lifetime achievement award by the Telgo Association of London तो Telgo Association of London के दवारा lifetime achievement award किसे दिया गया है तो यह Raghuram पिलारी City को दिया है Option C Smoke and Ashes इस book के writer कौन है? तो A book के writer जो है Amitabh Ghosh है और इनकी book जुलाई में release होगी ठीक ही, publish होगी, launch होगी तो Smoke and Ashes आपको याद रखना है Amitabh Ghosh Option A is the right answer Recently एक और book launch हुई है जिसका नाम है Reflection तो यह book जो Reflection है वो किसने launch की तो Nirumala Sita Ramanji के दवारा इस book को launch किया है और Reflection के author कौन है तो Banker, Narayan, Bagul है ठीक है? हम बात कर रहे हैं इसके बारे मैंने अपको कर इंट अपर इंट में बताया था Blank is a type of malware that threaten to publish a victim personal data and block access to it unless some money is paid तो यहाँ पर बुला चारह है कि वो क्या चीज़ है, कौन सा malware type है जो कि victim को क्या करता है? victim को धंकी देता है अपना money paid को और उसके बाद ही आप अपना access कर सकते हो data उनकी data को hack कर लेता है तो answer हो जाएगा यहाँ पर ransomware option C is the right answer HTTP का full form सभी को पता है hypertext transfer protocol अब इसमें जो S है, इसका क्या मतलब है S का मतलब क्या होता है? Secure option B Which of the following term is related to the pre-release version of software program तो देखें, कई बार जो software होते हैं वो testing के लिए आते हैं testing के लिए उनको launch होते हैं तो वो बोला जा रहा है कि pre-release version software program का क्या कहला आता है तो उसको हम beta version कहते हैं option C is the right answer beta software refer to the computer software that is undergoing testing and has not been officially released, okay blank is the process of reorganizing the data store on the hard drive so that related piece of data are put back together, all line up in the continuous fashion इसमें बोला जा रहा है कि उस process का नाम क्या है जिसमें आप जो data आपका hard drive में storage को आप reorganize करते हैं तो answer हो जाएगा defragmentation option D is the right answer next है which of the following denote the file that serve as a starting point for a new document तो जब नया document बनाते हो तो उसके लिए पहला आपको file select करते हो what happens? template होते है option C is the right answer which of the following features is not a part of Instagram app? which of the following features is not a part of Instagram app? which of the following features is not a part of Instagram app? so answer is that there is no way of browsing here video sharing, image sharing, instant messaging you do on Instagram, option C correct हो जाएगा active metrics is a technology used in which of the following hardware which of the following hardware is in which of the following hardware उन में, monitors में हम इसका use करते है option D बलकुल correct हो जाएगा this is the question of the day which of the following is a meta language इन में से कौन सी meta language ये 4 languages आपको computer की दिख रही है आपको बस सही आंसर हमें comment पे करना है okay reply भी में आपको बही दे दूंग session पसंद आया है तो अपने friends के साथ शेयर करना नहीं भूलेंगे so मिलते हैं daily 7 am पे हम current affairs में तब तक अपना धियान रखेंगे take care